हेलो फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं rotational vibration spectra. ओके, आज हमने करना है rotation vibration spectra. हमने इन दोनों को इंडिविजुअली तो देख लिया, हमने रोटेशनल स्पेक्ट्रा भी कर लिया, Vibrational Spectra भी कर लिया। आज हमने करना है rotational vibrational spectra. Okay, so अगर हम देखें, वैसे तो अलग अलग इन दोनों को पढ़ना मीन्स डिफिकल्ट है। ओके, हम इन दोनों को अलग अलग नहीं पढ़ सकते, इन दोनों को अलग अलग पढ़ना एक अप्रॉक्सीमेशन है। ओके, जिसको हम बोलते हैं Born Oppenheimer approximation. Okay, Born Oppenheimer Born Oppenheimer approximation. So इसमें क्या है, देखो कि वैसे तो हमें पता है कि अगर रोटेशनल मोशन हो रहा है तो उसके कोरेस्पॉन्डिंग Vibrational मोशन भी होगा। अगर हम Vibrational एनर्जी लेवल्स देख रहे हैं, Vibrational ट्रांजिशंस देख रहे हैं, तो ऑब्वियसली वाइब्रेशनल की एनर्जी, वाइब्रेशनल में एनर्जी गैप तो ज़्यादा है, बट रोटेशनल में इससे कम है। तो अगर Vibrational ट्रांजिशंस हो रही हैं तो कोरेस्पॉन्डिंग रोटेशनल ट्रांजिशंस भी तो हो ही रही हैं। ओके, सो मीन्स हम इन दोनों को अलग अलग स्टडी नहीं कर सकते, but according to Born Oppenheimer approximation हम इन दोनों को अलग अलग स्टडी कर सकते हैं। ओके, इंडिविजुअली इन दोनों को स्टडी किया जा सकता है, बट अगर रोटेशनल फिनोमिना हो रहा है, अगर रोटेशनल मोशन हो रहा है, तो उसके साइमल्टेनियसली Vibrational मोशन भी हो रहा है हमारे मॉलिक्यूल में। ओके, सो अब देखो आज हमने करना है इन दोनों को कंबाइंड rotational Vibrational Spectra. अब देखो जब हमने rotational Vibrational Spectra करना है तो हमारे पास चार केसेस बन जाते हैं। चार केसेस कौन कौन से बनते हैं कि जो हम रोटेशनल मोशन ले रहे हैं वो रिजिड रोटेटर का ले लें, और जो हम मीन्स वो ले रहे हैं Vibrational मोशन ले रहे हैं वो हम एस एच ओ का ले लें। ओके, मीन्स हमारे पास कौन कौन से केसेस बन रहे हैं, rigid plus S H O, और क्या बन रहा है हमारे पास rigid plus A H O and harmonic oscillator ले लें, या फिर हम क्या ले लें, नॉन रिजिड ले लें, non rigid plus S H O. Okay, या फिर हम क्या ले लें, non rigid plus A H O. Okay, अब देखो जो हमारे पास है non rigid plus S H O वाला केस है। ओके, मीन्स हम क्या कर रहे हैं, जो रोटेशनल मोशन में हमारे पास क्या है, डिस्टोर्शन है, वो वो तो हम ले रहे हैं, बट हम एस एच ओ में जो एनहार्मोनिसिटी आती है वो नहीं ले रहे। ऐसा पॉसिबल नहीं है क्योंकि जो हमारे पास डिस्टोर्शन होती है नॉन रिजिड में, ओके, जो हम डी लिखते हैं, जो डिस्टोर्शन होती है उसकी वैल्यू मीन्स काफ़ी ज़्यादा कम होती है as compare to B. So हम मीन्स हम एनहार्मोनिसिटी को निगलेक्ट नहीं कर सकते in comparison of D. Okay, means हमारे पास क्या है, हम ऐसा नहीं है कि हम डिस्टोर्शन तो ले लें और एनहार्मोनिसिटी ना लें। ओके, सो ये वाला केस है, ये वाला केस इनवैलिड है। Okay, non rigid plus S H O वाला केस इनवैलिड है। ऐसा कोई केस नहीं है जहाँ पे आपको मीन्स नॉन रिजिड रोटेटर मिले और उसके कॉरेस्पॉन्डिंग सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर मिले। ओके, अगर आप इसको इसकी डिस्टोर्शन ले रहे हो, इसकी एनहार्मोनिसिटी को निगलेक्ट निगलेक्ट कर रहे हो, ये एक गलत काम है क्योंकि जो हमारे पास डिस्टोर्शन है वो कम होती है, वो तो काफ़ी कम होती है, हमने देखा ही था around ten raise power minus three होती है। ओके, सो अब देखो जो हमारे पास मीन्स रियल केस है, ओके, वो कौन सा केस बनता है कि हम दोनों ही चीज़ें क्या ले लें, नॉन रिजिड ही रोटेटर ले लें और एन हार्मोनिक ही ऑसिलेटर ले लें। ओके, सो उसकी जो एनर्जी है, ओके, जो एनर्जी क्या होगी, इसकी एनर्जी नॉन, नॉन रिजिड की एनर्जी प्लस हमारे पास क्या होगी, एन हार्मोनिक की एनर्जी। ओके, सो अब देखो जो हमारे पास अगर हम लिखें E N J, E N J क्या बन जाएगा, जो इसके लिए सिलेक्शन रूल्स होंगे वो इसके कॉरस्पॉन्डिंग ही होंगे। ओके, जो हम सिलेक्शन रूल्स लेते हैं वो लेते हैं delta J is equal to zero plus minus one and delta N is equal to plus minus one plus minus two plus minus three, okay and so on. But जो मेनली हम लेते हैं वो लेते हैं delta N is equal to plus minus one. Plus minus one क्यों लेते हैं, क्योंकि जो हमारे पास मॉलिक्यूल्स हैं वो ज़्यादातर V N is equal to zero state में होते हैं, क्योंकि जो हमारे पास एनर्जी लेवल्स में गैप है, वाइब्रेशन एनर्जी लेवल्स में गैप ज़्यादा होता है। एट रूम टेम्परेचर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हमारे पास ग्राउंड स्टेट में ही रहते हैं, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। सो, अब देखो ई एन जे अगर हम टोटल एनर्जी लिखें, टोटल एनर्जी किसके इक्वल होगी, नॉन रिजिड की एनर्जी, नॉन रिजिड की एनर्जी कितनी होती है हमने देखा ही था, omega E plus two into N plus one omega E X E, okay, omega E minus two into N plus one omega E X E plus, अब लिखनी है हमने, सॉरी ये एन हार्मोनिक ऑसिलेटर की होगी, अब हमने लिखनी है नॉन रिजिड रोटेटर की। नॉन रिजिड रोटेटर की एनर्जी क्या होती है, हमने देखा ही था कि क्या होती है, B J J plus one minus D J square J plus one का whole square. Okay, B J J plus one minus D J square J plus one का होल स्क्वायर। अब देखो हम डी को in comparison to B neglect कर सकते हैं। इसमें इसमें इस इसमें इस फिनोमिना में हम क्या कर सकते हैं कि जो डी है वो काफ़ी कम होता है in comparison to B, so हम इस इक्वेशन में डी को निग्लेक्ट कर सकते हैं। तो हमारे पास एनर्जी क्या बन जाएगी, omega E minus two into N plus one omega E X E plus B J J plus one. Okay, so अब देखो अब हम ट्रांजिशन कर रहे हैं, ट्रांजिशन हम कर रहे हैं from N is equal to zero, from N is equal to zero to N is equal to one. Vibrational energy level तो हमने क्या ले लिया, N is equal to zero से N is equal to one तक, और जो हमारे पास रोटेशनल एनर्जी लेवल है वो हमने J to J dash to J double dash ले लिया, या फिर आप ले लो जे टू जे डैश ले लो। Okay, J to J dash आपने क्या ले लिया, J dash to J double dash आपने ले लिया रोटेशनल का गैप। सो अब देखो जो हमारे पास डेल्टा ई होगा, अगर हम डेल्टा ई देखें, दो एनर्जी लेवल्स के बीच का गैप देखें, वो के वो किसके इक्वल होगा, जो हमारे पास वाइब्रेशनल है, वाइब्रेशनल हम n is equal to zero से n is equal to one कर रहे हैं, मीन्स उसका गैप कितना होगा, हमने देखा ही था omega E minus two omega E X E. Okay, यहाँ पे हम क्या करेंगे, एन को जीरो पुट कर देंगे, omega E minus two omega E X E आ जाएगा। और अगर हम रोटेशनल का गैप देखें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, plus B J double dash J double dash plus one minus B, यहाँ पे बी डबल डैश लिख लो, यहाँ पे बी डैश लिख लो, जे डैश प्लस वन।
Okay, B dash J dash J dash plus one, ये हो गया हमारे पास डेल्टा ई। अब देखो अगर हमने डेल्टा ई निकालना है, हमारे पास क्या कुछ है, हमारे पास तीन पॉसिबिलिटी हैं। या तो हम क्या ले लें, डेल्टा जे को माइनस वन ले लें, या फिर डेल्टा जे को ज़ीरो ले लें, या फिर हम डेल्टा जे को प्लस वन ले लें। ओके, सो अब देखो अगर आपके पास delta E, delta J, if delta J is equal to minus one, पहले हम केस कर रहे हैं when B dash is equal to B double dash. Okay, दोनों भी क्या है हमारे पास इक्वल है, दोनों भी क्या है इक्वल हैं। इसमें हम क्या कर रहे हैं कि जो रोटेशनल एंड वाइब्रेशनल में कपलिंग हो रही है वो क्या है, ज़ीरो है। ओके, ये इक्वल कब होंगे, जब हम रोटेशनल एंड Vibrational Coupling क्या ले रहे हैं, ज़ीरो ले रहे हैं। ओके, सो तब हमारे पास B dash is equal to B double dash हो जाएगा। सो अब देखो जब हम delta J is equal to minus one ले रहे हैं, delta J is equal to minus one का मीनिंग क्या है कि हमने कहाँ से कहाँ जाना है, J J double dash minus J dash is equal to minus one. Okay, so यहाँ से हमारे पास जे डबल डैश किसके इक्वल आ गया, J dash minus one. Okay, so देखो delta E is equal to जो हमारे पास omega E minus two omega E X होता है, ये तो हमने देखा ही था, ये क्या है, एक फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी है। ओके, हमने बोला ही था कि n is equal to zero से n is equal to one वाली जो हमारे पास ट्रांजिशन होती है उसको हम कौन सी ट्रांजिशन बोलते हैं, फंडामेंटल ट्रांजिशन। ओके, सो हम इसको न्यू नोट बार ही लिख लेते हैं। न्यू नोट बार क्यों लिखा है, क्योंकि ये एक फंडामेंटल ट्रांजिशन है, n is equal to zero से n is equal to one, ये हमने उसमें भी देखा था ए एच ओ में इतनी एनर्जी होती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाते हैं प्लस, अब हम जे डबल डैश को J dash minus one put कर रहे हैं। ओके, बी डबल बी, हमने B double dash and B dash को बी ही पुट कर दिया। ओके, क्योंकि हम दोनों को इक्वल ले रहे हैं। बी जे डबल डैश को हमने J dash minus one put किया, यहाँ पे क्या आ जाएगा J dash. Okay, next minus B J dash J dash plus one. अब देखो, अब अगर आप सोल्व करोगे न्यू नोट बार प्लस यहाँ पे बी जे डैश को मना सकते हैं, बी जे डैश को मना सकते हैं, अंदर क्या रह जाएगा हमारे पास J dash minus one minus J dash minus one. Okay, J dash से जे डैश कैंसिल हो गया, माइनस टू। सो मीन्स हमारे पास डेल्टा ई किसके इक्वल आ गया, nu naught bar minus two B J dash. Okay, nu naught bar minus two B J dash. अब देखो जो हमारे पास delta J is equal to minus one है उसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं पी ब्रांच। पी ब्रांच जो हमारे पास डेल्टा एन तो प्लस माइनस वन ही है, but delta J, delta J is equal to minus one है, तो वो कौन सी ब्रांच होगी, P branch. Okay, P branch के लिए जो हमारे पास एनर्जी है वो क्या है, हम इसको डेल्टा ई पी लिख लेते हैं। ओके, पी ब्रांच के लिए डेल्टा ई पी किसके इक्वल आ गया, nu naught bar minus two B J dash. अब हम निकालते हैं जब हमारे पास delta J is equal to plus one हो। Okay, delta J is equal to plus one, ये था हमारे पास delta J is equal to minus one के लिए, ये था हमारे पास delta J is equal to minus one. अब हम कर रहे हैं delta J is equal to plus one. Delta J plus one का मीनिंग क्या है, J double dash minus J dash is equal to plus one, means J double dash is equal to J dash plus one. So ये वैल्यू अब यहाँ पे पुट कर दो, डेल्टा ई किसके इक्वल आ जाएगा, delta J is equal to plus one. ये कौन सी ब्रांच होती है, R branch, R branch. Okay, R branch में क्या होगा, डेल्टा ई किसके इक्वल आ जाएगा, ओमेगा ई यहाँ पे आप पुट करोगे nu naught bar plus B J double dash की जगह पे जे डैश प्लस वन पुट करना है, जे डैश प्लस वन, यहाँ पे जे डैश प्लस टू आ जाएगा, minus B J dash J dash plus one. Okay, so आपके पास आ जाएगा nu naught bar plus B J dash plus one, आप कॉमन ले लोगे, अंदर रह जाएगा आपके पास J dash plus two minus J dash. Okay, so आपके पास क्या आ गया, nu naught bar plus two B J dash plus one. Okay, so ये आ गया आपके पास डेल्टा ई आर। ये किसके लिए आ गया आपके पास, आर ब्रांच के लिए। आर ब्रांच के लिए क्या आ गया, nu naught bar plus two B J dash plus one. अब देखो जो जे डैश की वैल्यू है, जो ट्रांजिशन है, अब यहाँ पे अगर आप देखोगे, यहाँ पे पहले आप ना डेल्टा ई, ये पी ब्रांच होगी, ये आर ब्रांच होगी। जब आपके पास delta J is equal to zero है, delta J is equal to zero, ये आपके पास होती है Q branch. Delta J is equal to zero कौन सी होती है आपके पास, क्यू ब्रांच। ओके, सो अब देखो अगर डेल्टा जे जीरो हो गया means J double dash is equal to J dash हो गया, J double dash is equal to J dash हो गया, फिर तो हमारे पास ये तो जीरो ही बन जाएगा, मीन्स जो डेल्टा ई है वो किसके इक्वल आ जाएगा, nu naught bar. Delta E किसके इक्वल आ जाएगा, न्यू नोट बार। अब देखो जब हमारे पास यहाँ पे अगर आप जे डैश को पी ब्रांच में, ओके, पी ब्रांच में अगर आप जे डैश को जीरो पुट करो, अगर आप जे डैश को जीरो पुट करो तो delta E nu naught bar के बराबर ही आ जाएगा। ये तो कौन सा केस बन गया, जब हमारे पास क्यू ब्रांच का केस बन गया। ओके, सो आप पी ब्रांच में जो जे डैश की वैल्यू है वो जीरो नहीं ले सकते, वन से लेके स्टार्ट कर सकते हो। ओके, पी ब्रांच में जो हमारे पास जे डैश की वैल्यू है वो हम जीरो नहीं लेते, वैसे तो जे की वैल्यू जीरो होती है हमें पता है, बट यहाँ पे पी ब्रांच में नहीं लेते हम। पी ब्रांच में हम स्टार्ट करते हैं ट्रांजिशंस फ्रॉम वन से वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर। ओके, अब देखो क्यू ब्रांच के लिए एंड आर ब्रांच के लिए, आर ब्रांच में देखो हमारे पास क्या है, J double dash is equal to J dash plus one, जो हमारे पास आया है nu naught bar plus two B J dash plus one. यहाँ पे आप जे डैश को जीरो पुट कर सकते हो। अगर आप जे डैश को जीरो पुट करोगे तो आपके पास एनर्जी क्या आ जाएगी, nu nu naught bar plus two B. Okay, क्यों एनर्जी क्या है हमारे पास, जो E R delta E R है वो न्यू नोट बार के इक्वल नहीं बन रहा, आप जे डैश को जीरो पुट कर सकते हो। ओके, सो आपके लिए जो आर ब्रांच है वहाँ पे आप जे डैश की वैल्यू जीरो से स्टार्ट करके कितनी देर तक भी जा सकते हो। ओके, सो अगर हम लिखें, अगर हम अकेले रिजल्ट्स रिजल्ट्स लिखें तो हमारे पास क्या बन गया, अगर हम P Q and R branches को देखें और सीधा रिजल्ट्स लिखें तो आपके पास क्या बन गया, delta E P, delta E Q, delta E R.
Okay, delta E P क्या हो गया, पी ब्रांच के लिए क्या आया था आपके पास, nu naught bar minus two B J dash, ये क्या आया था, न्यू नोट बार। ओके, ये क्या आया था, nu naught bar minus two B J dash plus one. Okay, so अब देखो न्यू नोट बार प्लस, यहाँ पे प्लस आएगा, plus two B J dash plus one. अब देखो यहाँ पे आपके पास पी ब्रांच के लिए जो जे डैश की वैल्यू है वो वन से स्टार्ट होगी, यहाँ पे जे डैश की वैल्यू ज़ीरो से स्टार्ट हो जाएगी। ओके, सो आपने ध्यान रखना है delta E P, delta E Q and delta E R की वैल्यू याद रखनी है। सो, अगर हम देखें, अगर हम ग्राफ प्लॉट करें P Q and R branches का, जो हमारे पास सेंटर में है, सेंटर में हमारे पास क्या आ जाएगा, क्यू की लाइन आ जाएगी। ओके, ये जिसको हम बोलते हैं delta J is equal to zero वाली line and delta N is equal to plus minus one है। ओके, सो इसमें आपके पास जो लाइन आएगी वो न्यू नोट बार पे लाइन आएगी। ओके, न्यू नोट बार पे। अब देखो जो आपके पास इधर इधर वाली साइड क्या होगी, न्यू नोट बार से प्लस वाली साइड कौन सी होगी, आर ब्रांच। इधर कौन सी ब्रांच, ये तो है क्यू ब्रांच। ओके, ये तो क्यू ब्रांच है। इधर क्या होगी हमारे पास, आर ब्रांच। इधर क्या होगी हमारे पास, पी ब्रांच। ओके, सो अब देखो आपके पास अगर हम आर ब्रांच की एनर्जी देखें, अगर आप आर में यहाँ पे जे डैश को जीरो पुट करोगे तो nu naught bar plus two B हो जाएगा। Okay, nu naught bar plus two B. फिर अगर आप जे डैश को वन पुट करोगे, nu naught bar plus four B plus six B plus eight B. Okay, ऐसे ऐसे करके आपके पास क्या है, ट्रांजिशंस आ जाएंगी। सो, अब देखो ये जो गैप है ना, ये गैप कांस्टेंट होता है टू बी टू बी का, ये गैप कांस्टेंट होता है, टू बी टू बी का गैप ही होता है, सारी लाइंस में टू बी टू बी का गैप ही होता है। ओके, सो ये हमने कैसे बनाया है, ये वैसे ही बनाया है जैसे रोटेशनल स्पेक्ट्रा में हमने ग्राफ बनाया था। रोटेशनल स्पेक्ट्रा में भी ग्राफ हमने ऐसे ही बनाया था ना, N J upon N zero versus J का। सो, वही ट्रेंड फॉलो होगा। जो आपके पास इधर मैक्सिमा आएगा वहाँ पे हम क्या बोलते थे, जे मैक्स, यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, आर मैक्स, कि आर ब्रांच का जो मैक्सिमम है वो कहाँ पे आ रहा है उसको हम बोलेंगे आर मैक्स। ओके, सो अगर हम इधर वाली साइड देखें, यहाँ पे आर, यहाँ पे जे डैश की वैल्यू कितनी है, zero, J dash is equal to one, J dash is equal to two. Okay, so अगर आप यहाँ पे प्लॉट करोगे, यहाँ पे आप जो फर्स्ट लाइन है वो किसके कोरस्पॉन्डिंग है, J dash is equal to one के कोरस्पॉन्डिंग है। ओके, सिमिलरली जो जे डैश टू के कोरस्पॉन्डिंग सेकंड लाइन होगी, फिर ये जे डैश थ्री होगी, ये जे डैश फोर होगी, ये J dash five, J dash six, J dash seven, इनके बीच का भी जो गैप है वो कितना आएगा, टू बी टू बी का। आप सब्ट्रैक्ट करके देख लेना, टू बी टू बी का गैप ही आएगा। ओके, सो मीन्स सारी लाइंस में गैप कितना आ रहा है, टू बी टू बी का। अगर आप B dash is equal to B double dash ले रहे हो, ओके, हमने क्या लिया था कि रोटेशनल एंड Vibrational Coupling नहीं हो रही, हमने बी डैश को बी डबल डैश के इक्वल ही ले लिया था, तब आपके पास जो रोटेशनल, ये जो हमारे पास स्पेक्ट्रल लाइंस आ रही हैं उनके बीच में कितना गैप होगा, टू बी टू बी का गैप ही होगा। ओके, इधर वाली साइड को इसको हम बोलते हैं आर मैक्स, इसको हम बोलते हैं पी मैक्स।
ओके, सो ये आपने बड़ा ध्यान रखना है, बड़ा ध्यान में रखना है कि जो फर्स्ट लाइन होगी पी ब्रांच में वो J dash is equal to one की होगी, जो आर ब्रांच में होगी वो J dash is equal to zero पे होगी। ओके, सो ये होता है हमारे पास गैप। अगर आप देखोगे R max minus P max, R max minus P max निकालोगे अगर आप, मीन्स इसका मैक्सिमम माइनस इसका मैक्सिमम, मीन्स इन दोनों की width, okay, R maximum minus P maximum, इन दोनों में कितना डिस्टेंस है वो अगर आप कैलकुलेट करोगे वो आपके पास आ जाएगा root eight B K T upon H C. Okay, root eight K B T upon H C, ये क्या आ जाएगा आपके पास R max minus P max. Okay, ये आपने याद रखना है, R max minus P max का क्या आ जाएगा root eight B K T upon H C. Okay, so अब देखो अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे, ओके, अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हो, टेम्परेचर को इंक्रीज करने पे क्या हो जाएगा, अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे ये इंक्रीज हो जाएगा, means R max and P max का गैप है जो इंक्रीज हो जाएगा, मींस ये जो पी मैक्स है वो इधर वाली साइड मूव होना स्टार्ट हो जाएगा, जो आर मैक्स है वो उधर वाली साइड मूव होना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, सो मीन्स जो दोनों के दोनों मैक्सिमा है वो एक दूसरे से अवे मीन्स मूव करेंगे। ओके, एक दूसरे से दूर दूर मूव करेंगे अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हैं। और क्या हो सकता है, अगर आप टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे, जैसे हमने रोटेशन स्पेक्ट्रा में किया था कि जो हमारे पास अगर टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो जो कर्व है वो कैसी बन जाएगी, तो जो कर्व है वो कुछ ऐसी बन जाएगी। ओके, मीन्स हमारे पास क्या है, जो मैक्सिमा है, जो मैक्सिमा की इंटेंसिटी है, पहले मैक्सिमा की इंटेंसिटी कितनी है, यहाँ से लेके यहाँ तक है। ओके, फिर मैक्सिमा की इंटेंसिटी कितनी रहेगी, यहाँ से लेके यहाँ तक, मैक्सिमा की जो इंटेंसिटी है वो डिक्रीज हो जाती है अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे। ओके, और हम क्या कह सकते हैं कि जो हमारे पास जो हमारे पास स्पेक्ट्रल लाइंस हैं, जो हमारे पास मॉलिक्यूल्स हैं, वो ज़्यादा क्या हो जाएंगे, डिस्टर्ब हो जाएंगे अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे, ज़्यादा बिखर जाएंगे, क्योंकि अब हमारे पास क्या है, जो मॉलिक्यूल्स हैं वो इतने रीजन में प्रेजेंट होंगे, पहले हमारे पास मॉलिक्यूल्स इतने रीजन में प्रेजेंट थे। ओके, सो हम कह सकते हैं कि अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो P max and R max का गैप इंक्रीज हो जाएगा, दोनों के दोनों मैक्सिमा एक दूसरे से दूर चले जाएंगे, दोनों के दोनों मैक्सिमा की जो इंटेंसिटी है वो कम हो जाएगी, एंड जो हमारे पास पॉपुलेशन है वो बिखर जाएगी, वो ज़्यादा मीन्स हमारे पास जो मॉलिक्यूल्स हैं वो हाई रोटेशनल एनर्जी लेवल्स में चले जाएंगे। ओके, सो ये होता है हमारे पास effect of temperature. R max minus P max का आपने फॉर्मूला याद रखना है, eight B K T upon H C, eight B K T upon H C. So अब देखो ये था हमारे पास केस के जब हमने लिया था B dash is equal to B double dash. अब देखो when B dash is not equal to B double dash, when B dash is not equal to B double dash, हमारे पास जो डेल्टा ई था, डेल्टा ई एन जे था, वो क्या था, nu naught bar, okay, nu naught bar plus B double dash J double dash J double dash plus one minus B dash J dash J dash plus one, ये था हमारे पास। पहले हमने क्या लिया था, बी डैश को बी डबल डैश के इक्वल ले लिया था, but B dash B double dash हमें पता ही है कि जब हम ऊपर जाते हैं, ओके, जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तब हमारे पास जो बी की वैल्यू है वो कम होती जाती है। हमने देखा ही था पहले रोटेशनल स्पेक्ट्रा में कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं बी की वैल्यू कम होती जाती है, तो जो हमारे पास बी एन है, ओके, किसी भी हायर जो हमारे पास वाइब्रेशनल एनर्जी लेवल है उसका जो हमारे पास वो है बी की वैल्यू है, ओके, जो हमारे पास जैसे हमारे पास जो है, ओके, ये है, तो जो हमारे पास ये होता है एट द बॉटम, इसको हम बोलते हैं बी ई। ओके, जो हमारे पास बी की वैल्यू है एट इक्विलिब्रियम, जो हायर है इसको हम बोलते हैं B zero, B one, B two, B three, B four, B five, B six. तो जो आपके पास जो बी एन होता है, ओके, एन के आपके पास कोई भी नंबर है, जो बी एन है वो किसके इक्वल है, B E N minus one by two into alpha, यहाँ पे प्लस होता है, B N is equal to B E N plus one by two into alpha. Okay, so means अगर हम ऊपर जा रहे हैं तो जो बी की वैल्यू है वो कम होती जाती है। सो मीन्स जो बी डैश है, बी डबल डैश है एंड बी डैश हम इक्वल नहीं ले सकते। सो, अगर आप अब देखो, वैसे ही इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आप एक बार देख लो, जो आपके पास डेल्टा ई आएगा for R branch, for R branch जब आपके पास delta J is equal to plus one है, delta N is equal to plus minus one है, डेल्टा ई किसके इक्वल आएगा, nu naught bar plus B double dash minus B dash J dash का square, okay, plus three B double dash minus B dash J dash plus two B double dash. Okay, ये आपके पास आ जाएगा delta E for R branch. ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस वैसे एक बार रिजल्ट देख लो आप। For P branch, for P branch, P branch के लिए क्या होगा आपके पास, delta E is equal to nu naught bar plus B double dash minus B dash into J dash का होल जे डैश का square minus B double dash plus B dash J dash. Okay, ये आपके पास होता है फॉर पी ब्रांच जब आपके पास delta N plus minus one है and delta J minus one है। ओके, सो अब देखो जो इंपॉर्टेंट बात है जिस पे क्वेश्चंस आते हैं वो है कि आपके पास जब आपने B dash is not equal to B double dash लिया है, मींस आपने rotational and vibrational coupling ली है, मींस आप कह सकते हो कि जब rotational and vibrational coupling non zero है तब आपके पास क्या होगा, जो आपके पास जो स्पेक्ट्रल लाइंस हैं, ओके, स्पेक्ट्रल लाइंस जिसमें पहले आपके पास कांस्टेंट गैप आ रहा था, पहले क्या आ रहा था, एक कांस्टेंट गैप था टू बी टू बी का, बट अब क्या होगा, जो गैप है, गैप इन जो आपके पास आर ब्रांच होगी उसमें तो कम होता जाएगा, जो पी ब्रांच होगी उसमें इंक्रीज होता जाएगा। ओके, सो आप बोल सकते हो कि स्पेसिंग, आप बोल सकते हो गैप और spacing in P branch increases and gap in R branch decreases non linearly. Okay, ये बात इंपॉर्टेंट है, नॉन लीनियरली। नॉन लीनियरली का मतलब ऐसा कोई ट्रेंड फॉलो नहीं हो रहा कि दो दो का ही गैप जो है वो डिक्रीज होगा या दो दो का ही इंक्रीज होगा। ओके, सो नॉन लीनियरली जो पी ब्रांच का गैप है वो तो इंक्रीज होगा एंड आर ब्रांच का गैप डिक्रीज होगा। इस पे क्वेश्चन आया हुआ है पहले।
ये बात इंपॉर्टेंट है। वैसे इसमें ये फॉर्मूलाज इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें क्वेश्चन नहीं आएगा, बट इस चीज़ पे क्वेश्चन आ रहा है कि पी ब्रांच में गैप इंक्रीज होता जाता है एंड आर ब्रांच में गैप कम होता जाता है, जैसे हम जो rotational Vibrational Coupling इंक्लूड करते हैं। ओके, सो अब देखो जो हमने क्यू ब्रांच की बात की है, जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो हमने क्यू ब्रांच की बात की है delta J is equal to zero, वो ज़रूरी नहीं है कि आपको हर एक स्पेक्ट्रम में मिले ही मिले। ओके, जो हमारे पास क्यू ब्रांच है, या फिर हम इसको लिख सकते हैं अपीयरेंस ऑफ क्यू ब्रांच। अब जो हमारा टॉपिक है वो है अपीयरेंस ऑफ क्यू ब्रांच, कि क्यू ब्रांच हमें किन मॉलिक्यूल्स में दिखेगी, किन वाइब्रेशंस में जो क्यू ब्रांच है वो दिखेगी। क्यू ब्रांच कौन सी होती है, जब delta J is equal to zero होते हैं। Okay, delta N is equal to plus minus one and delta J is equal to zero. So Q branch आपको कब दिखेगी, जब आपके पास एक तो होती है हमारे पास ना पैरेलल बैंड होता है, एक परपेंडिकुलर बैंड होता है। ओके, एक होता है हमारे पास पैरेलल बैंड, एक होता है आपके पास परपेंडिकुलर बैंड। ओके, जो पैरेलल बैंड होता है उसमें क्यू ब्रांच है, जो क्यू ब्रांच होती है वो नहीं दिखती, एंड जो परपेंडिकुलर बैंड होता है उसमें क्यू ब्रांच हमें दिखती है। ओके, जो आपके पास अगर तो परपेंडिकुलर बैंड वाली आपके पास क्या है वाइब्रेशन है, जैसे बेंडिंग मोड्स हो गई, ओके, जैसे बेंडिंग मोड्स वाली वाइब्रेशंस होती हैं, उनमें जो आपके पास जो परपेंडिकुलर बैंड होगा वो क्यू ब्रांच को अपीयर करेगा। बट अगर आपके पास पैरेलल बैंड है, मीन्स जो आपके पास डाइपोल मोमेंट चेंज हो रही है, ओके, चेंज इन जो डाइपोल मोमेंट चेंज हो रही है वो मॉलिक्यूलर एक्सिस के पैरेलल है, उसको हम बोलते हैं पैरेलल बैंड। अगर जो आपके पास डाइपोल मोमेंट चेंज हो रही है वो परपेंडिकुलर है आपके मॉलिक्यूलर एक्सिस पे, उसको हम बोलते हैं परपेंडिकुलर बैंड। ओके, सो अगर तो वो डाइपोल मोमेंट परपेंडिकुलर हुई मॉलिक्यूलर एक्सिस पे, फिर तो आपके पास क्यू ब्रांच अपीयर होगी। अगर आपके पास जो हमारे पास वो है डाइपोल मोमेंट है वो क्या हुई, पैरेलल हुई with respect to molecular axis, then आपके पास जो क्यू ब्रांच है वो अपीयर नहीं होगी। ओके, सो ये बात आपने याद रखना है। और हम क्या बोल सकते हैं कि जो आपके पास क्या होगी, जब हमारे पास जो ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम है वो नॉट इक्वल टू जीरो, तब भी जो क्यू ब्रांच है वो अपीयर होती है। ओके, सो हम लिखते हैं क्यू ब्रांच कब कब अपीयर होती है। आप बस ऐसा ही याद रखो कि क्यू ब्रांच आपको कब कब दिखेगी। क्यू ब्रांच अपीयर्स व्हेन, या फिर आप लिख लो in case of, in case of, first तो लिख लो आप बेंडिंग वाइब्रेशंस, बेंडिंग और परपेंडिकुलर लिख लो आप, परपेंडिकुलर वाइब्रेशंस। ओके, नेक्स्ट आप लिख सकते हो जब आपके पास जो एंगुलर मोमेंटम है किसी भी स्पीसीज का, जो एंगुलर मोमेंटम है वो not equal to zero. Okay, third आप लिख सकते हो जिन मॉलिक्यूल्स, जो मॉलिक्यूल्स पैरामैग्नेटिक होंगे। ओके, या फिर आप लिख सकते हो पैरामैग्नेटिक मॉलिक्यूल्स। पैरामैग्नेटिक के केस में क्या होता है, उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, उस केस में आपके पास जो क्यू ब्रांच है वो अपीयर होगी। ओके, सो तीन केसेस होते हैं जब आपके पास बेंडिंग या परपेंडिकुलर वाइब्रेशन हो, या फिर angular momentum not equal to zero, या फिर पैरामैग्नेटिक हो।
Okay, एक बात याद रखना, जो आपके पास, जब आपके पास बात आई एंगुलर मोमेंटम की, वो नॉट इक्वल टू जीरो तो है ही, बट अगर आपके पास जो एंगुलर मोमेंटम है वो क्या है, पैरेलल है। Okay, angular momentum is parallel to dipole moment. Okay, जब आपके पास एंगुलर मोमेंटम डाइपोल मोमेंट के पैरेलल होगा तब आपके पास क्यू ब्रांच अपीयर होगी। Okay, when angular momentum, when angular momentum is parallel to dipole moment, is parallel to dipole moment, तभी आपके पास क्या होगी, क्यू ब्रांच अपीयर होगी। सो ओके, सो ये आपने तीन केसेस याद रखने हैं कब कब क्यू ब्रांच आपके पास दिखती है किसी भी स्पेक्ट्रा में। हर एक स्पेक्ट्रा में नहीं दिखती क्यू ब्रांच, तभी दिखती है अगर आपके पास बेंडिंग या परपेंडिकुलर वाइब्रेशन हो, या फिर angular momentum not equal to zero, या फिर आपका मॉलिक्यूल पैरामैग्नेटिक हो, या फिर आप बोल सकते हो कि जो एंगुलर मोमेंटम है वो किसके पैरेलल हो, डाइपोल मोमेंट के पैरेलल हो। ओके, सो अब देखते हैं हम, ये था हमारे पास appearance of Q branch. Appearance of Q branch में हमने देखा कि क्यू ब्रांच कब कब दिखाई देती है। ओके, सो हमने क्या क्या देखा, Rmax - Pmax का गैप देखा, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर देखा। ओके, जब B dash not equal to B double dash है तब का केस देखा, एंड एक केस देखा जब हमने B dash is equal to B double dash ले लिया था। P branch, Q branch and R branch की एनर्जीज देखी, आपको एनर्जी याद होनी चाहिए। ओके, पी ब्रांच की एनर्जी क्या होती है, पी ब्रांच इससे लेफ्ट में होती है, सो मीन्स माइनस होएगा, nu naught bar minus two B J dash, J dash को आप वन से इंक्लूड करोगे, वन टू थ्री। एंड जो आपके पास क्यू ब्रांच है वहाँ पे delta J is equal to zero होता है, उसकी एनर्जी तो न्यू नॉट बार की इक्वल ही होती है। जो आपके पास आर ब्रांच होती है वहाँ पे एनर्जी क्या होती है, nu naught bar plus nu naught bar plus two B J dash plus one, वहाँ पे आप जे डैश को जीरो पुट कर सकते हो। ओके, जो आपके पास गैप है वो टू बी टू बी का आएगा अगर आप ले रहे हो B dash is equal to B double dash. जब आप B B dash is not equal to B double dash ले रहे हो तब आपके पास जो पी पी ब्रांच में गैप है वो इंक्रीज होता जाएगा, आर ब्रांच में गैप डिक्रीज होता जाएगा नॉन लीनियरली। ये सारे कंसेप्ट आपने याद रखने हैं। अब हम कर रहे हैं previous year questions. Yes friends, देखो आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन है, आपको R zero, R one, P one and P two की वैल्यूज दी हुई हैं। ओके, आपने बताना है इस डाटा को देख के आप क्या कंक्लूड कर सकते हो। सो, आपको R zero and R one की वैल्यू दी हुई है, अगर आप इनको सब्ट्रैक्ट करके देखो तो क्या आ रहा है। Okay, R zero and R one को अगर आप सब्ट्रैक्ट करके देखोगे तो आपके पास क्या आएगा, टू वन ट्वेल्व आ रहा है। ओके, सो अगर आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे P one and P two को तो आपके पास कितना आएगा, ये है डबल टू जीरो थ्री या double two one six. Okay, तो ये कितना आ गया, थर्टीन। मीन्स जो आपके पास गैप है वो सेम नहीं है। हमने देखा ही था कि गैप सेम कब होता है, जब हम B dash is equal to B double dash लेते हैं, बट गैप सेम नहीं होता जब हम B dash and B double dash को सेम नहीं लेते। Okay, means B dash is not equal to B double dash. Means ये केस कब होता है, B dash not equal to B double dash का केस कब होता है, जब हमने rotation and vibrational coupling को इंक्लूड किया हुआ है। ओके, सो हम यहाँ से क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि इस मॉलिक्यूल में रोटेशनल एंड Vibrational Coupling हो रही है। Okay, so means has the molecule has rotational vibrational interaction.
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं तीनों, बाकी क्वेश्चंस भी काफ़ी आए हुए हैं बट रिपीटिंग है। जैसे मैंने आपको बताया ही था क्यू ब्रांच की अपीयरेंस पे काफ़ी क्वेश्चंस आए हुए हैं, R max minus P max के बेस्ड पे क्वेश्चंस आए हुए हैं। ओके, सो मीन्स सिंपली ना फॉर्मूला में वैल्यू ही पुट करनी है, वैसे क्वेश्चंस आए हुए हैं, या फिर थ्योरेटिकली क्वेश्चंस आए हुए हैं, जैसे मैंने आपको बताई दिया इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। ओके, सारे जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है वो मैं थ्योरी में कवर कर देती हूँ, यहाँ पे मैं बस थोड़े बहुत क्वेश्चंस करवा देती हूँ सो that आपकी थोड़ी बहुत प्रैक्टिस हो जाए। बाकी आप प्रैक्टिस के लिए previous year questions को कर सकते हो। ओके, प्रीवियस ईयर पेपर उठाओ, उसमें से सारे क्वेश्चंस ढूंढ ढूंढ के करो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the Q band in the vibrational spectrum of acetylene is observed in. Okay, हमने देखना है कि एसिटिलीन के कौन सी वाइब्रेशन में हमारे पास क्यू ब्रांच है वो दिखेगी, कौन से में दिखेगी, C C stretching mode, bending mode, C H asymmetric and C H symmetric. अब देखो मैंने आपको बताया ही था कहाँ पे दिखती है आपको क्यू ब्रांच, बेंडिंग वाइब्रेशन में। सो आपका आंसर क्या हो जाएगा, बेंडिंग मोड। नेक्स्ट देखो, if R zero is equal to sixteen twenty eight P one दिए दिया हुआ है, आपने रोटेशनल कॉन्स्टेंट निकालना है हर्ट्स में। सो अब देखो आपको आर जीरो की वैल्यू दी हुई है, पी वन की वैल्यू दी हुई है। आर जीरो की वैल्यू, यस, यहाँ पे क्या होता है आपके पास आर जीरो, यहाँ पे क्या होता है पी वन, यहाँ पे होता है आर जीरो, ये गैप टू बी, ये गैप टू बी, मीन्स आपको जो इन दोनों का गैप है वो फोर बी के इक्वल रखना है। हम जल्दी जल्दी में क्या कर देते हैं, हमें पता है कि गैप टू बी का होता है, हम जल्दी जल्दी में इनका गैप टू बी के इक्वल रख देते हैं। बट टू बी का गैप कहाँ से होता है ऐसा, तो देखो टू बी का गैप होता कहाँ से है, न्यू नोट बार से गैप होता है। सो, इन दोनों में गैप तो फोर बी का हो गया ना। सो, आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करके देखो सिक्स वन, ओके, ये कितना आ गया आपके पास फोर बी, बी कितना आ गया फोर पर सेंटीमीटर। आपको पर सेकेंड्स में चाहिए, हर्ट्स में चाहिए। ओके, सो पर सेंटीमीटर को पर सेकंड में चेंज करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई बाय सी। हमने देखा ही था जब हमने पर सेंटीमीटर को पर सेकंड में चेंज करना है तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई बाय सी। सो आप इसको आ, क्या करोगे, four into three into ten raise power eight से मल्टीप्लाई कर दोगे, कितना आ गया आपके पास twelve into ten raise power eight per second. Okay, so ये आपके पास आंसर आ गया। आपने ऐसे क्वेश्चंस करने होते हैं, प्लीज़ जल्दबाजी मत करना, आपको जो भी मीन्स वैल्यूज़ दी हुई है ना उनको अपलोड करके देखो, फिर आप देखो गैप कितना है। जब आपकी प्रैक्टिस होगी फिर आप जल्दी जल्दी कर सकते हो। ओके, ये आप पे डिपेंड है आप कितनी प्रैक्टिस कर रहे हो। सो, ये ना मतलब नेट को क्लियर करना किसी टीचर से ज़्यादा आपकी सेल्फ स्टडी पे डिपेंड करता है। ओके, नेट मीन्स अकेला टीचर क्लियर नहीं करवा सकता। जैसे हम कोचिंग पे देखते हैं इतने इतने स्टूडेंट्स होते हैं बट क्लियर थोड़ा कोई होता है। वो थोड़ा का क्यों होता है, जो मीन्स जो बच्चे टीचर की बातों पे इम्प्लीमेंट करते हैं, रोज़ का रोज़ पढ़ते हैं एंड दोबारा पिछला भी रिवाइज करते हैं रोज़ की रोज़, उनका नेट क्लियर होता है। इतना आसान पेपर है, आपको क्या करना है, साठ में से पच्चीस क्वेश्चन करने हैं, सिक्सटी में से पच्चीस क्वेश्चन करने हैं आपने, और वही फोर मार्क्स का होता है, twenty five into four hundred, hundred marks तो ऐसे ही बन के हंड्रेड ही कट ऑफ जाती है। आप पार्ट बी में से भी कुछ ना कुछ करोगे, पार्ट ए में से भी कुछ ना कुछ करोगे। पार्ट ए में आपने फिफ्टीन क्वेश्चन करने होते हैं आउट ऑफ ट्वेंटी, एंड फिफ्टीन में से सात या फिर छः लगा लो, चलो छः एंड सात, छः से सात क्वेश्चन तो इतने ज़्यादा ईजी होते हैं कि वो टेंथ क्लास का बच्चा भी कर दे।
ओके, सो मीन जो नेट का है ना वो आपकी सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा डिपेंड करता है। सो आप जैसे ही वीडियो देख रहे हो साथ साथ नोट करो और रोज़ की रोज़ रिवाइज़ करो, सारा सिलेबस रोज़ की रोज़ रिवाइज़ करो। अब तो लॉकडाउन है, आप आराम से फ्री भी हो, आराम से कर भी सकते हो, आपके पास टाइम भी काफ़ी है अब तो, पता नहीं पेपर कब होगा। ओके, सो आप इजीली कर सकते हो एंड प्लीज़ करो, स्टडी करो, सेल्फ स्टडी करो, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, सो आप अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड मैक्सिमम शेयर कीजिए। Thank you.